पर भाई टाटा के उपर उन्हाने खुद वीडियो बनाया है और उसके अंदर बताया है कि उनके लिए ये वीडियो बहुत ज्यादा जुरूरी है और उनके लिए भी जो अभी नई कार खरीदने की सोच रहे हैं इसको तथियर ये सच है और सच को कोई जोटला नहीं सकता इ नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अभी इस व्लोग के एक और नए वीडियो में भाई आज वीडियो बनाने के लिए मैं अपना फेस लेकर आया हूं और उसका कारण है क्योंकि कुछ लोग ना मेरे कमेंट बॉक्स में आगर बार बार ये मतलब मेरे को बोलते है कि देती है क्या तो पहली बात तो ये कि मेरे को टाटा कमपनी कोई पैसर नहीं देती है और ना मैं प्रमोशन करता हूं मैं सिरफ जो सही बात है ना जो लीडल बात है उसके मैं साथ में रहता हूं क्योंकि मेरी कार बाई टाटा की है और उसकी वज़े से नहीं कि मेरी कार टा एंड़ा है सेफटी उनके लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा जरूरी है और उनके लिए भी जो अभी नई कार खरीदने की सोच रहे हैं मारुति शीजी की स्विफ्ट एस्प्रेसो और अपने ये इगनिस ये और या फिर वक्सवेगन की टाइगून और स्कॉडा की देखना बहुत जरूरी है उसका थोड़ा सा वेक्ति का जो आप्शन है ना वो कम हो जाएगा या बढ़ जाएगा इस वीडियो को देखने के बाद उसका कारण में बता देता हूं कि हाली में भाई एंकेप के अंदर ग्लोबल एंकेप के अंदर चार कार्स को टेस्ट किया तो इन क्रैस्टेस्टिंग के अंदर भाई क्या क्या रेटिंग्स इनको मिली है उन पर एक बार आप ध्यान जरूर दे देना इस वीडियो में बताऊंगा और क्यों जरूरी है इन पर ध्यान देना वो भी मैं बताऊंगा भाई महुत ज़्यादा जरूरी है इन रेटिंग टाटा का कोई मुकाबला नहीं है क्योंकि ज्यादातर कार्स जो है न भाई वह फाइव स्टार ले आती है एंकेप के अंदर ग्लोबर एंकेप के अंदर तो अब मैं बता देता हूं आपको कि अभी फिलहाल जिन कार का टेस्टिंग किया गया है उनमें से मारूत्य की तीन कार प्राज्स है एक तोह है स्विफ्ट और दूसरी है थे drops और टीसरी है अपने ignis तो तीनों को ही भाई बहुत बुरी कदर से one star मिला एंदर ब्ली और इंडर्साफ्टिका और अथा कमेंट बॉक्स में आकर बार बार जो यह कहते हैं कि मेरे को तो मारूती 25 का एवरेज दे रही है मेरे को तो 30 का एवरेज दे रही है तो भाई खूब चलाओ खूब कोई दिकत नहीं है, 40 का एवरेज भी पा लोगे मैंने अभी कल पर सो एक शॉट्स देखा उसमें उन्होंने वो ऊपर का वीडियो बता कर वो 40 का एवरेज बता रहे है और बोल रहे हैं, भाई 40 का एवरेज देती है मारूती सुजुकी की जो कार्स है न वो देती होंगे, भाई बहुत बढ़ी आवरेज देती होंगे पर क्या आपकी जान से भाई तो फिर और कार का क्या हाल होगा भाई आप देखो, क्या आप सेफ हो उसमें नहीं हो, मैं यह नहीं कह रहा है कि वो कार्स मत खरीदो, खरीदो आप आपकी इच्चा है आप खरीदो, पर फिर मेरे कमेंट बॉक्स के अंदर आकर यह मत बोलो कि टाटा की कार्स का प्रोपोगेंडा है सेफटी के नाम पर प्रोपोगेंडा नहीं है भाई, सेफ है यह हकीकत है अभी कुछ दिनों पहले भाई मनिश कश्चप जी के वीडियोज मैंने देखे थे एक-दो और उन्होंने भी भाई टाटा की कार्स के बारे में काफी कुछ कहा है देखो मनिश कश्चप के वीडियो जदातर राइजनीति पर या जो खसा हालत होती है देश की उन चीजों पर उनके वीडियोज आते है पर भाई टाटा के उपर उन्होंने खुद वीडियो बनाया है और उसके अंदर बताया है कि किस परकार से टाटा के कार्स जो है न वो 4 और 5 स्टार सेफटी रेटिंग लेकर आती है तो सबसे पहले भाई मैं मारूती की सुट की बारे में बात कर लेता हूँ 1 स्टार 1 स्टार दोनों ही एरिया के अंदर उसके बाद इगनिस को भी बुरी तरीके से 1 स्टार 1 स्टार और उसके बाद एस्प्रेसो भी पूरी तरीके से डिसपॉइंट करते हूए 1 स्टार 1 स्टार उसके बाद बात करते है भाई जो सबसे बड़िया रेटिंग लेकर आई है ना वो है Scorpio N जिसने adult safety के अंदर 5 star और child safety के अंदर शायद 3 star वो लेकर आई है और उसके अलाव सबसे बड़िया performance रही भाई जो Volkswagen की नई टाइगून आई है उसकी दोनों ही areas के अंदर उसने 5 star gain किया है नए norms के अनुसाद मैंने कहाना नए norms में side impact जाचा जाता है global end cap के अंदर side से टकर लगाकर यह चेक किया जाता है के अंदर बैठे हुए passenger safe है या नही तो उसके अंदर भाई दोनों ही areas के अंदर 5 star gain किया है टाइगून वक्सवेगन की उसके अरावा जो स्कौड़ा की कुसेक है उसने भी अच्छे stars गेन किया है यह दोनों गाडियां और score पर इन इनको छोड़ दे तो बाकी तो भाई आप समझ लो कच्रा तो अगर आप लो तो क्या आप उसमें safe हो भाई यह आपको सोचना है मुझे नहीं मैं तो सिर्फ बता रहा हूँ आपको reality है यह reality है कि one star मिला है और unsafe है अब तो यह साबित हो गया है कि पूरी तरीके से unsafe है one star भाई तो जिस car में आप बैठ रहे हो उस car के अंदर क्या आप safe हो आपकी family safe है यह propaganda नहीं है यह tatas cars की खासियत है और मैं जिस car में बैठा हो ना भाई यह मेरी five star gain की हुई car है और मुझे कोई तकलीफ नहीं है मुझे बिल्कुल निस्चिंत होकर मैं इस car को चलाता हूँ तो मुझे कोई दिक्रत नहीं आएगी कभी भी और देखिए मौत और जिन्दी लोग अब यह मुझे comment करेंगे वह तो नहीं करना है पर खुद बेवकुफी एसी क्यों करें जिससे बगवान को भी मौका मिले है तो ऐसी बेवकुफी नहीं करनी है मेरी तरप से मैं तो नहीं करूँगा आप करना चाहू बहली करो अब comment box में propaganda है टाटा का यह वह फ़लाना टीम यह लिखना हूँ खूब लिखना तो भई जो देशकी कंपनी है उसके अच्छा ही तो हम करते रहेंगे और हमेशा ऐसे इन कार्स का हम साथ देंगे हमारी टाटा पंच तो सेफगाड़ी है और सेफगाड़ी ही रहेगी हमेशा हमेशा के लिए तो भई ये सारी चीज आपको इस वीडियो में क्लियर प्रड़ी थी अगर मनिस कश्चप जी का आपने वीडियो नहीं देखा तो इसका भी लिंक भई आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा आप जाकर उनका वीडियो जरूर जरूर देखना और इस वीडियो में इतना ही था मिलते हैं धर से वीडियो जरूर झाल साइब एं।